गुरु की साजी निवाजी प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी कहते हैं, जे सुख को चाहे सदा शरण राम की ले। अगर इंसान सुखी होना चाहता है तो सतगुरु के चरणों का सहारा ले, सतगुरु की शरण ले। कहते हैं, गुरु बिन भवनिधि तरही ना कोई, जो बिरंची शंकर सम होई। कहते हैं कि गुरु के बिना कोई भी भव से पार नहीं हो सकता, इस संसार से पार नहीं हो सकता, चाहे वो शिव शंकर के समान ही क्यों ना हो। फिर आगे कहा है, अल्लो अलख ना जाए लखिया, गुरु गुड़ दीना मीठा, कहे कबीर मेरी शंका नाशी, सरब निरंजन डीठा। कहा है कि ये हमें, ये परमपिता परमात्मा हमें सतगुरु ने दिखा दिया है, गुरु ने हमें ये मीठा गुड़ दे दिया है। कबीर जी ने कहा है, इस परमपिता परमात्मा, इस निरंकार को देखकर मेरे सारे वहम भुलेखे सब मेरे ख़त्म हो गए हैं, सारी शंकाएं मेरी ख़त्म हो गई हैं। कहते हैं, विश्वास भक्ति का सबसे बड़ा स्तंभ है, बिना विश्वास के भक्ति हो ही नहीं सकती। जितना मजबूत विश्वास होगा उतना ही दृढ़ समर्पण होगा, जितना दृढ़ समर्पण होगा उतनी ही गुरुमत मजबूत होगी और कल्याण होगा। संसार परिवर्तनशील है, यहाँ पर कोई भी चीज़ सदा रहने वाली नहीं है। जीवन में अनुकूलता और प्रतिकूलता दोनों ही आती हैं। अनुकूलता में तो सभी अपना जीवन जी लेते हैं, प्रतिकूलता में जो भगत सतगुरु पर विश्वास के साथ अपना तन मन धन सब कुछ अर्पित करके इसी के आदेश अनुसार अपना जीवन जीता है, उसका ही लोक सुखी परलोक सुहेला होता है। धुनी में भी हम सुनते हैं, मेरा डोले ना एतबार, बख्शो श्रद्धा भक्ति प्यार। यदि भगत का सतगुरु पर विश्वास नहीं है या भगत यह मानता है कि कृपा करने वाला कोई नहीं है, तो उसके ऊपर कैसे कृपा होगी? जब कृपा ही नहीं होगी तो दुख रूपी संसार में उसे सुख शांति प्राप्त नहीं होगी, क्योंकि जो ईश्वर प्रभु को जानता है उसे ही शांति मिलती है। प्रहलाद की कथा भी यह बताती है कि कितने भी कष्ट उठाने पड़े पर ईश्वर पर से विश्वास नहीं डिगना चाहिए। ध्रुव की कथा के अनुसार अपने अपमान की शिकायत करनी हो या कुछ पाने के लिए ईश्वर के ही पास जाना चाहिए।
गजग्राह और द्रौपदी की कहानियां भी शिक्षा देती हैं कि जब सारी कोशिशें कोशिशें निष्फल हो जाएं, कोई भी तुम्हारी सहायता के लिए ना आता हो, मनुष्य को अंत तक प्रभु पर विश्वास होना चाहिए कि प्रभु मेरे अवश्य आएंगे और मुझे इस मुसीबत से मुक्ति दिलाएंगे। अम्बरीश आदि भगत तो इतना विश्वास करते हैं कि वे प्रभु को सहायता के लिए बुलाते ही नहीं, परंतु भगवान स्वयं ही उनकी रक्षा के लिए उनका प्रबंध करते हैं। भगत संकट से मुक्ति पाने के लिए सतगुरु को परेशान नहीं करते, बल्कि वे प्रार्थना करते हैं कि सतगुरु उन्हें कष्टों विपत्तियों का सामना करने की शक्ति दें। शास्त्रों के अनुसार जीव अज्ञानी, असहाय और सीमित शक्ति वाला है और परमात्मा सर्वज्ञ, सर्वसमर्थ और सर्वव्यापी है। इसलिए उसे अपने अज्ञान और कमजोरी को दूर करने के लिए परमात्मा का सहारा लेना ही होगा। जैसे नदी सागर में जाकर सागर हो जाती है, परंतु उसे सागर की ओर जाना होता है, वैसे ही भगत को विश्वास पूर्वक सतगुरु की ओर होना होता है, सतगुरु की ओर अपना मुख रखना होता है। जब भगत विश्वास पूर्वक साधना करता है तो विश्वास से प्रीति, प्रीति से समर्पण, समर्पण से गुरुमत और गुरुमत से मोक्ष मिलता है, जो उसे परमात्मा से इकमिक कर देता है। जब संसार में बिना विश्वास के काम नहीं चलता है तो अनंत काल से जो विश्वसनीय सिद्ध हैं, ऐसे सतगुरु के ऊपर विश्वास तो अवश्य ही करना चाहिए। सतगुरु तो अपने भगत पर पूर्ण विश्वास दिखाते हैं, तभी तो पांच प्रणों को मानने के संकल्प मात्र से ही वह अपना सब कुछ अर्थात ये ब्रह्म ज्ञान अपने भक्तों को दे देते हैं। यहाँ बात तो भगत के विश्वास की है कि वह अपने सतगुरु पर कितना विश्वास रखता है। जिस भगत का विश्वास अपने सतगुरु पर अटल होता है उसका बेड़ा पार हो जाता है। माँ की गोद में बैठा छोटा सा बच्चा भी जरा सा झटका लगने पर अपने हाथ में जो कुछ आए उसे पकड़ लेता है, जैसे उसके सहारे नीचे गिरने से बच जाएगा। हम अपनी बुद्धि के कारण सोचते हैं कि भगवान उसी की मदद करते हैं जो अपनी मदद की खुद कोशिश करता है। यह एक सीमा तक सच है, पर यही वजह है कि खुद को धार्मिक मानने वाले और हमेशा ईश्वर का सिमरन करने वाले भी दैनिक जीवन की चिंताओं से मुक्त नहीं हो पाते। किसी तरह जोड़ तोड़ कर खुद ही अपने बिगड़े काम बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब कोई कठिन स्थिति आती है और लगता है कि अब ये चीज़ें हमारे वश में नहीं हैं, तब हम पूरी तरह इनकी शरण में लौट आते हैं, सब कुछ इनके भरोसे छोड़ देते हैं। तो यह हमें कठिनाइयों से लड़ने की ही नहीं, उनके साथ जीने की ताकत भी दे देते हैं। वह कौन सी चीज़ है जो हमारे विश्वास को डामाडोल करती है? वह है अनिश्चितता। वह हमें लक्ष्य की ओर बढ़ने से पहले ही रोक देती है। हम जो कुछ करते हैं उसका फल हम पहले से ही निश्चित कर लेना चाहते हैं, जबकि जीवन में कुछ भी निश्चित नहीं होता। थोड़ी उलझन, थोड़ी परेशानी के बिना हम कुछ सीखने और आगे बढ़ने में समर्थ नहीं हो सकते। हम बदलाव से डरते हैं, पर उसे स्वीकार करने में ही विकास है। विश्वास हमें परिवर्तन के डर से बचाकर आगे बढ़ने में हमारी मदद भी करता है। एक बार अपने एक रोगी से डॉक्टर ने कहा, तुम्हें कोई रोग नहीं है सिवाय इसके कि तुम भगवान से लगाव खो बैठे हो। यह पूछने पर कि क्या वे स्वयं उनमें विश्वास करते हैं, वे बोले, मैं डॉक्टर हूँ, पादरी नहीं। जब अविश्वासी भी विश्वास का महत्व मानता है तो आस्थावान के बारे में क्या कहा जाए। एक नवविवाहित जोड़ा नाव में बैठकर नदी पार कर रहा था, तभी तूफान आ गया। सभी सवार घबराने लगे। लड़की ने अपने शांत पति से पूछा, क्या उसे डर नहीं लग रहा? सैनिक पति ने अपनी तलवार पत्नी के गले पर रखकर पूछा, क्या तुम्हें डर लग रहा है? उसने कहा, नहीं, क्योंकि मैं जानती हूँ कि आप मुझे नुकसान नहीं पहुँचाएंगे। पति ने उत्तर दिया, यही विश्वास मुझे अपने ईश्वर पर है। यही विश्वास संघर्ष की स्थिति में हमें ताकत देता है। इस निरंकार प्रभु के साथ प्रभु के साथ होने का एहसास हमें खतरों का सामना करने की हिम्मत देता है। विश्वास गुरमुख के गुरमुख के जीवन का महत्वपूर्ण अंग है। विश्वास शब्द से आशय है किसी पर पूर्ण रूप से भरोसा कर लेना, उसकी कही हुई बात को ज्यों का त्यों मान लेना। विश्वास उस महान शक्ति का नाम है जिससे हमें सुख, चैन और शांतिपूर्ण जिंदगी मिल सकती है। विश्वास के कई रूप होते हैं। माता पिता और बच्चों पर विश्वास, दोस्तों का एक दूसरे पर और पति का पत्नी पर। इन सब रूपों में विश्वास का सर्वश्रेष्ठ रूप है गुरसिख का सतगुरु निरंकार पर विश्वास।
जिस गुरसिख का सतगुरु पर पूर्ण विश्वास होता है उसे किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं होती। आधि व्याधि उससे दूर रहती है, खुशियों से उसका जीवन भरपूर होता है। जो भगत इस निरंकार के प्रति पूर्ण विश्वास सहित इस असीम ताकत का अपना सहारा मानकर काम करते हैं, वे कभी भी अपने काम में असफल नहीं होते। दातार उनके हर काम में सहायक होता है, उसकी डोरी दातार खुद थामे रहता है। जैसे प्रहलाद भगत प्रभु के विश्वास पर कायम रहा तो प्रभु ने हर परिस्थिति में उसकी रक्षा की और कहा भी कि बाल न बांका कर सके चाहे सारा जग वैरी होए। पिता हिरण्यकश्यप ने भी अपने पुत्र प्रहलाद को कितनी यातनाएं दी और प्रभु पर अटल विश्वास के कारण हर परिस्थिति से वह बचा रहा। मीराबाई को प्रभु श्री कृष्ण पर पूर्ण विश्वास था, इसलिए जहर का प्याला भी वह अमृत समझकर पी गई। जहर का लेश मात्र भी असर प्रभु की कृपा से नहीं हुआ। एक उदाहरण और भी आता है कि प्रभु यीशु के पास एक महिला अपने मरे हुए बेटे को लेकर आई। उस महिला को पूर्ण विश्वास था कि प्रभु यीशु में वह शक्ति है कि वह मुर्दे में भी जान डाल सकते हैं। उस बहन ने मृत पुत्र को, मृत बेटे को, मरे हुए बेटे को प्रभु यीशु के चरणों में डाल दिया और कहा कि अपनी शक्ति से इसे जीवन दान दो। प्रभु यीशु ने प्रभु का ध्यान करके उसके बेटे पर हाथ फेरा तो वह फिर जीवित हो गया। प्रभु यीशु ने उस महिला से कहा, बहन मुझ में कोई शक्ति नहीं, यह तो तुम्हारे विश्वास के कारण जीवित हुआ है। जो निरंकार के सहारे हो जाते हैं वे अपना तन मन धन सतगुरु के चरणों में समर्पित कर देते हैं। ऐसे संत महात्मा महानता प्राप्त करते हैं। पर प्रभु पर विश्वास होता है तो भगत मुश्किल से मुश्किल हालात में भी डोलता नहीं है। पिता जब अपने छोटे बच्चे को ऊपर उछालता है तो वह हंसता है, क्योंकि उसे विश्वास होता है कि पिता मुझे संभाल लेगा, गिरने नहीं देगा। यही अवस्था हमारे जीवन की है। जो दातार करता है वह हमारे लिए बेहतर होता है, इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं रहती। प्रभु हमारा सच्चा हितकारी है। इस विश्वास में जीने वाला संत भगत हमेशा प्रभु को समर्पित रहता है। कई बार हम सेवा सिमरन सत्संग करते हुए भी दुख से परेशान रहते हैं, कठिनाई क्यों आई यह सोचते हैं और तंग आकर कई तरह के कर्म कांडों और आडंबरों में फंस जाते हैं।
ऐसे समय में हम अरदास करें कि हे सच्चे पातशाह, हम तेरी परीक्षा के काबिल नहीं हैं, हमारी परीक्षा मत लेना, हमारा तो तू ही सहारा है, तू ही हमारा आसरा है। ऐसी प्रार्थना सुनकर दातार निरंकार हमारे सभी दुखों को ख़त्म कर देता है। प्रभु के दर पर देर है, अंधेर नहीं। दुख सुख दोनों में ही इस अटल सच्चाई पर विश्वास रखें। कई बार हम सतगुरु के चरणों में ऐसी भावनाएं रखते हैं कि हमारा फलां काम हो जाए, फिर पूर्ण रूप से ऐसी आशा भी रख लेते हैं कि मेरी मांग अवश्य पूरी होगी, लेकिन फिर भी भावना या मांग पूर्ण नहीं होती। तो ऐसे हालात में भी हमारा सतगुरु पर पूर्ण विश्वास बना रहना चाहिए, क्योंकि जैसे माता पिता को पता होता है कि कौन सी वस्तु बच्चे को देनी है और कौन सी नहीं देनी है, माता पिता वही वस्तु बच्चे को देते हैं जिससे उसका लाभ होता है। इसी प्रकार यह दातार सतगुरु भी हमें वही वस्तु देता है जिसमें हमारा भला होता है। ऐसी हालत में सतगुरु दातार की रजा में रहना विश्वास का ही रूप है। जो जो भी मिल जाए ठीक है और जो ना मिला तब भी ठीक है। इसलिए संत महात्मा कहते हैं, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है, यूं भी वह वह है और यूं भी वह वह है। क्योंकि हो सकता है दातार हमें इससे भी अच्छी, इससे भी कीमती वस्तु देना चाहता है। सतगुरु तो गुरुमुख को हमेशा ऊंचा उठाना ही चाहता है। इसलिए हमारा हमेशा सतगुरु पर विश्वास बना रहे। हम दृढ़ विश्वास के साथ सदा सच्चे पातशाह आप जी की सेवा, संतों की संगत और निरंकार का सिमरन करते रहें। यही सच्चे पातशाह आप जी के चरणों में अरदास करते हैं। भक्तों की चाल तो हमेशा संसार से निराली ही होती है, इसलिए सच्चे पातशाह हमारा हमेशा आप जी के ऊपर भरोसा रहे, विश्वास रहे। इस दातार के भरोसे हम टिके रहते हैं और इस दातार का भरोसा हमारा जीवन भी बदल देता है। तभी तो कहा है, भक्ति से भरा जीवन दातार हमें देना, मजबूत पहाड़ों सा विश्वास हमें देना। हे सच्चे पातशाह, हमें इतना दृढ़ विश्वास देना, जैसी भी परिस्थिति आ जाए हम आप जी का सहारा लेकर उस परिस्थिति से पार हो जाए। आप जो भी करोगे हमारे लिए अच्छा ही करोगे। इस तरह हमारा विश्वास बना रहे। अगर हमारा कोई काम नहीं भी हुआ तब भी हमारा विश्वास रहे, हम डबल शुक्राना करें। सच्चे पातशाह, क्या पता उस काम में हमारा भला नहीं होगा, आप जी ने हमें बचा लिया, इसके लिए शुक्रिया। हम डबल शुक्राना करें। अगर हो गया तब भी शुक्राना, नहीं हुआ तब भी डबल शुक्राना। सच्चा पातशाह ये ये दयालु है, कृपालु है, जो भी इसे सुखदाई लगता है ये करता चला जाता है।
आज संगत जी, अगर दासी के मुख से कोई शब्द उल्ट निकल गया हो या कोई अच्छा ना लगा हो तो दासी को बख्श लेना और आगे के लिए दासी को सद्विचार बख्शना, सुमत बख्शना। दासी सिमरन कराएगी, सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है और हम विश्वास के साथ आगे भी बढ़ते चले जाएं, जीवन में तरक्की करते चले जाएं, ये रूहानी तरक्की करते चले जाएं। इसी से हमारा लोक सुखी और परलोक सुहेला होगा। साध संगत जी, सभी मिलकर सिमरन में साथ दें जी। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.